रद्द रद्द रद्द। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना। IGNOU ने फरवरी परीक्षा 2021 का परीक्षा रद्द करके अब एक ही बार में सभी सब्जेक्ट का, सभी लोगों का जून 2021 में परीक्षा लेने का फैसला किया। क्या दोस्तों ये सब सारे जो है बहुत सारे विद्यार्थी हमें कमेंट करके लगातार पूछते जा रहे पूछते जा रहे कि आप हमें बताइए एक वीडियो के माध्यम से क्या हमारा फरवरी का परीक्षा अब नहीं होगा, क्या अब हमें फरवरी का परीक्षा जून 2021 में एक ही साथ देने होंगे। यानी कि दोस्तों सीधा का सीधा विद्यार्थियों का बजट बढ़ने वाले हैं, विद्यार्थियों की परेशानियां बढ़ने वाले हैं। तो इसमें कितने बातों को लेकर सच्चाई है पूरी जानकारी देंगे इस वीडियो के तहत, पूरी अपडेट भी मिलेगी। इसलिए दोस्तों इस वीडियो को कंप्लीट रूप से ज़रूर देखिएगा, आपको इस वीडियो में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होंगे। इसके साथ साथ दोस्तों जो फरवरी में या जून में जब एक ही साथ परीक्षा होगा तो वो कौन से कैंडिडेट, किस प्रकार से कैंडिडेट लोग परीक्षा देने में समर्थन होगा, किन विद्यार्थियों का एडमिट कार्ड आएगा, किन विद्यार्थियों का एडमिट कार्ड रद्द हो जाएगा, इसके भी विषय में आज इस वीडियो में हम जानकारी देंगे। तो सबसे पहला जो डाउट को क्लियर करना चाहेंगे, एक कुछ दिन पहले यह नोटिस आया था दोस्तों, जैसे कि स्क्रीन पर आप सभी देख पा रहे होंगे। इस नोटिस में साफ-साफ यहाँ पर कह दिया गया है कि अब आप सभी का जो अक्टूबर जो आपका परीक्षा टर्म इन का परीक्षा जो दिसंबर 2020 में होने वाला था, वो परीक्षा को रद्द करके रद्द कर दिया गया है, पोस्टपोन करके उसकी जो परीक्षा है फर्स्ट वीक ऑफ फरवरी 2021 में परीक्षा लेने के लिए बात कह दिया गया। उसके बाद का दोस्तों यहाँ पर अगर IGNOU की ऑफिशियली वेबसाइट में अगर आप यहाँ पर विजिट करना पसंद करेंगे तो IGNOU के ऑफिशियली वेबसाइट में दोस्तों अभी तक किसी भी प्रकार का परीक्षा को लेकर यहाँ पर दोस्तों ऑफिशियली तौर पर यहाँ पर नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया कि आपका जो है फरवरी 2021 का परीक्षा रद्द हो चुका है। इसीलिए दोस्तों यहाँ पर अब मुद्दे की बात को यहाँ पर कहेंगे और आपको यहाँ पर बताना चाहेंगे कि फरवरी 2021 में कौन-कौन से विद्यार्थी परीक्षा में बैठ सकते हैं या कह सकते हैं कि सम्मिलित हो सकते हैं। तो इस वीडियो को देखिएगा दोस्तों, इस वीडियो के तहत आपको पूरी जानकारी मिल जाएंगे कि कौन-कौन विद्यार्थी फरवरी 2021 के परीक्षा में बैठने में समर्थन होंगे। तो आइए यहाँ पर इस लिस्ट में नाम देखते हैं दोस्तों, और आप नीचे कमेंट करके बताइएगा क्या आप बैठ पा रहे हैं या नहीं बैठ पा रहे हैं। नीचे कमेंट करके यदि ये सारे के सारे नियम को अगर फुलफिल करते हैं तो आप इस परीक्षा में आप सम्मिलित हो पाएंगे। दोस्तों आपको पता है कि IGNOU का एक रूल्स है, जो भी कैंडिडेट परीक्षा देना चाहते हैं, परीक्षा में सम्मिलित होना चाहते हैं, उन्हें यह जो है IGNOU का एग्जामिनेशन फॉर्म भरना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। दोस्तों बिना एग्जामिनेशन फॉर्म के आप परीक्षा में सम्मिलित नहीं हो सकते, चाहे किसी भी प्रकार का कोई भी परीक्षा, किसी भी महीना का परीक्षा। तो आप नीचे कमेंट करिए क्या आपने दिसंबर 2020 जो परीक्षा फॉर्म जो निकाला था, जिसकी लास्ट डेट एक्सटेंड करके 15 दिसंबर कर दी गई है, क्या उसका परीक्षा फॉर्म अभी तक आपने अप्लाई किया या नहीं किया? नहीं किया तो भी कमेंट करिए, कर दिए तो भी आप नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। अब सीधे मुद्दे की ओर चलते हैं दोस्तों, आपको बताते फरवरी में कौन-कौन से विद्यार्थी परीक्षा देने में समर्थ होंगे। तो बताना चाहेंगे दोस्तों यहाँ पर साफ साफ दोस्तों लिख दिया गया है, जैसे स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं। यदि आप फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हो और सेकेंड ईयर के स्टूडेंट, चाहे फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट हो चाहे फिफ्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट है, सभी विद्यार्थी फरवरी 2021 परीक्षा में बैठेंगे। तो आप नीचे कमेंट करिए दोस्तों, आप किस सेमेस्टर के हैं या ईयर के स्टूडेंट हैं, आप किस प्रकार से स्टूडेंट हैं, नीचे कमेंट करके आप हमें जरूर बताइएगा। तो ये जो है दोस्तों पहला नियम था कि ये सारे विद्यार्थी परीक्षा में बैठ सकेंगे। ध्यान रखिएगा, वही कैंडिडेट बैठेंगे बैठेंगे जो परीक्षा फॉर्म अप्लाई किए थे। अगर आप परीक्षा फॉर्म अप्लाई नहीं किए होंगे तो आप फरवरी में क्या, जून में क्या, कभी भी ज़िंदगी में कभी भी परीक्षा में नहीं बैठ सकते। इसीलिए अगर आपको बैठना है परीक्षा में, सम्मिलित होना है, तो परीक्षा फॉर्म भरना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर और एक यहाँ पर कंफ्यूज था दोस्तों, उसको लेकर भी हम यहाँ पर क्लियर कर देंगे। और एक प्रकार के हमारे पास यहाँ पर स्टूडेंट है, वैसे कैंडिडेट जो फाइनल ईयर के स्टूडेंट होंगे या फाइनल सेमेस्टर के ऐसे स्टूडेंट होंगे, वैसे विद्यार्थी होंगे जिन्होंने जून 2020 परीक्षा के लिए फॉर्म भरे थे, लेकिन किसी न किसी कारण से सितंबर अक्टूबर की परीक्षा में सम्मिलित नहीं हो पाए, वो सभी विद्यार्थी भी फरवरी 2021 परीक्षा में बैठ पाएंगे। ये तो थे दोस्तों वैसे कैंडिडेट जो परीक्षा नहीं दिए थे, चाहे कोई भी कारण हो, कोरोना वायरस के कारण हो या जानबूझ कर आप परीक्षा छोड़ दिए होंगे, वो कोई मायने नहीं रखता। अब यहाँ पर सबसे ज़्यादा मुद्दे की बात है कि वैसे कैंडिडेट जो फाइनल ईयर के स्टूडेंट होंगे, अब फाइनल सेमेस्टर के स्टूडेंट होंगे और जून 2000 परीक्षा का फॉर्म भी भरे होंगे, लेकिन सितंबर अक्टूबर में परीक्षा भी दिए होंगे, लेकिन उनका जो रिजल्ट है दोस्तों, उनका रिजल्ट जो है फेल आ चुका है। तो वे कैंडिडेट क्या करेंगे, वे कैंडिडेट क्या क्या करने होंगे, जो फेल कैंडिडेट है उन्हें क्या करने होंगे, क्योंकि उनका भी रिजल्ट अभी तक IGNOU के द्वारा ऑफिशियल तौर पर जारी कर दिया गया। तो उन कैंडिडेटों से हम आग्रह करेंगे, उन तमाम कैंडिडेटों से जिक्र करेंगे कि जो कैंडिडेट सितंबर अक्टूबर में परीक्षा दिए थे और वे उनका रिजल्ट फेल हो चुके हैं, तो उनसे आग्रह करेंगे कि सबसे पहले आप यहाँ पर IGNOU की ऑफिशियली वेबसाइट में आए। आने के बाद फटाफट दोस्तों आप IGNOU के जो है जो एग्जामिनेशन फॉर्म है उसको दोबारा से फिर से री अप्लाई करें, उसी सब्जेक्ट का अप्लाई करें दोस्तों जिस सब्जेक्ट में आपने परीक्षा में दिए और फेल हो चुके हैं। तो आप यहाँ पर फिर से उस फॉर्म को अप्लाई कर दिए जिस सब्जेक्ट में आप परीक्षा दिए होंगे। अब यहाँ पर दोस्तों और एक मुद्दे की बात है, यदि आपने पांच सब्जेक्ट रखा होगा, ठीक है, यदि दोस्तों आपने पांच सब्जेक्ट रखा होगा जिसमें से आपने सिर्फ और सिर्फ दो सब्जेक्ट का ही परीक्षा दिए और बाकी तीन सब्जेक्ट का परीक्षा दोस्तों आपने नहीं दे पाए, तो वैसे कैंडिडेट को क्या करने होंगे दोस्तों। यदि आपने सिर्फ दो सब्जेक्ट का परीक्षा दिए होंगे और तीन सब्जेक्ट का परीक्षा नहीं दिए होंगे तो आपको कोई डरने की जरूरत नहीं, आपको सिर्फ री अप्लाई कर दीजिए, आपको कोई फी नहीं लगेंगे, तीन सब्जेक्ट का एडमिट कार्ड आपको कट के आ जाएंगे। लेकिन दोस्तों दो सब्जेक्ट का आपने परीक्षा दिया जिसमें से एक सब्जेक्ट दोस्तों आपने पास किया और एक सब्जेक्ट फेल हो चुकी है, तो आपको री अप्लाई करने का जो जरूरत है सिर्फ और सिर्फ एक ही सब्जेक्ट का री अप्लाई करने का जरूरत है, बाकी तीन सब्जेक्ट आप परीक्षा में सम्मिलित हो सकते हैं।
लेकिन किसी कारणवश अगर दो सब्जेक्ट दिए और दोनों सब्जेक्ट में अगर आप फेल हो जाते तो वैसे कंडीशन में तीन सब्जेक्ट का आपका ऑलरेडी फिल किया हुआ, सिर्फ और सिर्फ आपको दो सब्जेक्ट का ही फॉर्म फिलअप करना होगा, एग्जामिनेशन फॉर्म भरना होगा, फिर आप पांचों सब्जेक्ट का फिर से दोबारा से आप परीक्षा दे सकेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों इस वीडियो में हमने पूरी का पूरी जितने भी प्रकार का डाउट थे, जितने भी प्रकार का कंफ्यूज थे, वो पूरा का पूरा हमने कोशिश किया कि आपको हर बा हर बात को लेकर क्लियर कर देने के लिए, क्योंकि जो एग्जाम जो स्टूडेंट फेल किए थे, जो कुछ सब्जेक्ट का परीक्षा दिए थे, कुछ सब्जेक्ट छोड़ दिए, वो भी हमने कंप्लीट किया। फिर अगर कुछ सब्जेक्ट का परीक्षा दिए होंगे, कुछ में फेल किए होंगे तो कुछ में पास किए होंगे, तो उन्हें क्या करना चाहिए हमने पूरी वीडियो में इसके बारे में जानकारी दे दी। फिर भी अगर आपको कोई भी दिक्कत है और IGNOU से रिलेटेड दोस्तों अगर पल पल खबर जानना चाहते हैं तो आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल के आइकन को हिट करें और जुड़ जाइए आने वाला वो हर प्रकार का वीडियो देखने के लिए जो कि आपको कहीं भी देखने के लिए नहीं मिलता, क्योंकि दोस्तों हम वो खबर दिखाते हैं जो कि आपको कहीं भी नहीं मिलता है। इसीलिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए, यही एकमात्र चैनल है पूरे भारत में जो कि आपको सपोर्ट करेंगे और आपको आगे तक भी लेके जाएंगे। इसीलिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा। मिलते हैं नई वीडियो के साथ और नई जानकारियों के साथ। वीडियो देखने के लिए दोस्तों करते हैं बहुत बहुत धन्यवाद।